हलो दोस्तों आप सबका सौगत है मेरे चानल बेक अन कुक प्याशन पर प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल ऐकन को हिट कीजिए आज हम सिखेंगे रेस्टोरेंट जैसे पनीर साथे घर पर ओभी कम इंग्रेडियंट्स में कैसे बनाते हैं तो चलिए जान लेते हैं इसके इंग्रेडियंट्स तो सबसे पहले 250 ग्राम पनीर ले लिजिये और इसको आप स्ट्रिप्स में काट लीजिए अब थोड़े से पीनट्स को रोस्ट कर लीजिए और उसके छीटे निकाल लीजिए अब हम पीनट्स को थोड़े मोटे पीसस में क्रश कर लेंगे हमको इसका फाइन पॉडर नहीं बनाना है दोस्तों तो इसको आप ग्राइंड मत कीजिए सिर्फ क्रश कर दीजिए अब एक बॉल में पीनट्स दाल लीजिए और इसमें 2 टीस्पुन कान फ्लोर 3 टीस्पुन मैदा 2 टीस्पुन टेमाटो सास 1 टीस्पुन सोया सास 1 टीस्पुन विनेगर 1 टीस्पुन सिज्वान चेटनी 1 टीस्पुन जिंजर गार्लिक पेस्ट और 1 टीस्पुन रेट चिल्ली पोडर आड़ कर लीजिए अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी आड़ कर लीजिए और इसको सेमी स्मूध पेस्ट बना लीजिए आप देख सकते हैं इस पेस्ट की कंसिस्टेंसी अब एक कडाई में तेल गरम कर लीजिए और अपने पनीर के स्ट्रिप्स को इस पेस्ट में डिप करके गरम तेल में डाल दीजिए अब इसको हाई फ्लेम के उपर हमको फ्राई करना है दोस्तों आप इसको टर्न करके दोनों तरफ अच्छे से फ्राई कर ले दोस्तों जब तके गोल्डन कलर हो जाते है अब हमारे स्ट्रिप्स बनके तयार है दोस्तों हम इसको निकाल लेंगे अब एक टेबल स्पून ऑईल गरम कर लीजिए और इसमें थोड़ी से चॉप्ड गार्लिक दाल कर फ्राई कर लीजिए जब तके कलर चेंज करते हैं अब इसमें थोड़े से क्रेस्प पीनट्स डाल लीजिए और इसमें 2 िइस्पून टेमाट्यो सास एक टीजपून सोय सास राफ टीजपून सिज्वन चटनी और थोड़ा सा पानी अढ़ करके मिक्स कर दीजिए और राफ टीजपून विनेगर डाल लीजिए और एक टीस्पून रेट चिली पौडर डाल लिजिए और थोड़ा पानी एड़ करके करीबन हाफ कप इसको लो फ्लेम के ऊपर 2-3 मिनिट पकने दीजिए जब तके पकते हैं हम अपने पनीर के पीसस में स्टिक्स इंसट कर लेंगे यह ऑप्शनल हैं दोस्तों मेरे पास टिक थी तो मैंने इंसट कर दिया ताके यह अच्छे दिखें अब हमारी ग्रेवी बन के तयार है दोस्तों अब इसमें नमक डाल लिजिए सौसस में भी नमक होता है दोस्तों तो आप देखकर नमक डाल लिजिए अपने पनीर के पीसस अड़ करके अच्छे से मिक्स कर दीजिए अब इसमें एक टीस्पून हनी डाल लिजिए इसको भी अच्छे से मिक्स कर दीजिए यह देखिए आपके स्वादिस्ट पनीर साटे बन के तयार है दोस्तों इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिए और कमेंट सेक्षन में मुझे शेर कीजिए अपना एक्सपिरियंस इस वीडियो को देखने के लिए आप सब का धन्यवाद